Hello friends, today we will discuss a subunit of unit 4 of our syllabus PME 301 and that is Total Quality Management और TQM. आज हम अपने सिलेबस PME 301 का चौथे यूनिट का एक छोटा हिस्सा TQM जिसको बोलते हैं संपूर्ण गुणवत्ता नियंत्रण डिस्कस करेंगे। मैंने पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर्स देखे हैं और मैंने देखा है अक्सर इसके ऊपर एक या तो शॉर्ट नोट आता है कि write short note on TQM या फिर इसके ऊपर आधा सवाल आता है। तो एग्ज़ामिनेशन दृष्टि से ये एक महत्वपूर्ण यूनिट रहा है। आपके पुराने क्वेश्चन पेपर्स को हम देखें तो हमें ये पता लगता है। TQM है क्या, सबसे पहले हम उसकी ऑफिशियल डेफिनेशन देखेंगे। संपूर्ण गुणवत्ता नियंत्रण is a comprehensive and structured approach to organizational management that seeks to improve the quality of products and services through ongoing refinements in response to continuous feedback. इसमें एक चारों ओर से वस्तुओं को सम्मिलित करता हुआ एक स्ट्रक्चर बना हुआ, यानी एक पूरा ताना बाना बना हुआ है जिसमें एक संस्थागत मैनेजमेंट या संस्थागत प्रबंधन के द्वारा वस्तुओं की गुणवत्ता में हमेशा उपवृद्धि की जाती है और उसमें एक लगातार फीडबैक लिया जाता है ग्राहक से कि वस्तु कैसी है। पहले के समय में यह सोच थी कि एक हमने चीज़ डिज़ाइन कर दी, बहुत अच्छी बन गई, अब बस मस्ती करो, उसी को बनाए जाओ, उसी को बेचे जाओ, उसी को बनाए जाओ, उसी को बेचे जाओ। परिवर्तन नहीं होता था। जैसा किसी कंपनी ने एक स्कूटर बना लिया, बस वैसा ही चलता जाएगा। जैसा एक टेलीफोन का डिज़ाइन लैंडलाइन का हो गया, वैसा ही साल दर साल चलता जाएगा। डिज़ाइन के ऊपर और गुणवत्ता के ऊपर बदलाव में कोई ध्यान नहीं दिया जाता था, विशेषकर हमारे देश में। पर अब आप देखें, जब से नया समय आया है, आप एक छोटा सा प्रोडक्ट लें, मोबाइल, आप हम सब यूज़ करते हैं। आप कोई भी मोबाइल ख़रीद लाएँ किसी भी कैटेगरी का, लेट अस से आप दस हज़ार की कीमत के आसपास का एक स्मार्टफोन ले आए, कुछ ही दिन बाद कंपनी और जीबी और कुछ फीचर्स और कोई ऑपरेटिंग सिस्टम और कि, किसी तरह का कैमरा, कुछ ना कुछ नया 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 उसमें ऐड करती रहेगी, कीमत लगभग वही रखेगी स्लॉट्स के अंदर, और नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करती रहेगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि वो जानते हैं कि आज का ग्राहक नए से नए प्रोडक्ट लेना चाहता है, यूज़ करना चाहता है और उसे फैशनेबल भी मानता है।
आज ऐसा नहीं हो सकता कि दादा खरीदे पोता बरते, नहीं। मोबाइल का डिज़ाइन ऐसे ही करती हैं ज़्यादातर कंपनियाँ कि भाई दो साल के आसपास चले, फिर आदमी उसको फेंक दे और नया ले। बहुत ही कम लोग उससे ज़्यादा समय तक बिना ख़राब किए इस मोबाइल को चला सकते हैं, क्योंकि इसका डिज़ाइन ही उन्होंने ऐसा किया है। हम देखते हैं टी क्यू एम के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, उसके मुख्य बिंदु क्या होते हैं। Number one, focuses on meeting customer needs by providing quality services at a reasonable cost. इसके अंदर जो मुख्य महत्वपूर्ण बिंदु है वह यह है कि ग्राहक की आवश्यकता को पूरित करने की प्रयास किया जाता है ताकि उससे उच्च गुणवत्ता की सेवाएँ मिलें और उनकी कीमत भी वाजिब हो। फोकसेस ऑन कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट, लगातार बेहतर प्रोडक्ट मिलते रहें। ऐसे नहीं कि हम कहीं जाके रुक जाएँ, बल्कि हम कंटिन्यूस वे में लगातार बेहतर बेहतर और और बेहतर प्रोडक्ट्स बनाते रहें। Recognise role of everyone in the organisation. इसके अंदर हर व्यक्ति जो एक कंपनी में काम करता है उसका एक अहम किरदार होता है, रोल होता है। यानी आज मान लीजिए हम अपने कॉलेज के अंदर गुणवत्ता को इम्प्रूव करें तो सिर्फ टीचर्स का ही उससे लेना देना नहीं होगा, सिर्फ एच ओ डीज़ का ही नहीं होगा, प्रिंसिपल का ही नहीं होगा। हर आदमी, चाहे वो कॉलेज में चौकीदारी करने वाला व्यक्ति हो, चाहे लॉन मेंटेन करने वाला माली हो, चाहे सफाई कर्मचारी हो, चाहे कोई और लोग हों, बिजली की मेंटेनेंस करने वाला हो, हर व्यक्ति को अपना सौ प्रतिशत देना होगा, तब जाके पूर्णता आएगी काम के अंदर। और यही टी क्यू एम का इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। Views organisation as an internal system with a common aim. यह संगठन को एक आंतरिक व्यवस्था का हिस्सा मानता है जो एक अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कार्य करता है। Focus on the way tasks are accomplished. इसके अंदर मुख्य जो बिंदु है वह यह होता है कि काम को किस प्रकार से किया जाए। एम्फसाइजेस टीम वर्क, सबको मिलजुल के काम करना है। एक व्यक्ति की उपलब्धि उपलब्धि नहीं है, पर पूरा ग्रुप जो है उसकी उपलब्धि सबकी उपलब्धि है। अब इस डायग्राम में देखें, ये कहलाता है टी क्यू एम व्हील, पूर्ण टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का व्हील, यानी संपूर्ण गुणवत्ता नियंत्रण चरखा। इसके अंदर सबसे बीच में फोकस में जो चीज़ हम डालते हैं वो है कस्टमर सेटिस्फैक्शन, यानी ग्राहक की संतुष्टि। हर चीज़ गौण है उसके सामने, हमें ग्राहक को संतुष्ट करना है, क्योंकि आजकल बहुत सारी कंपनियाँ हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट हैं और ग्राहक पे बहुत सारे विकल्प हैं।
अब इसके आगे चलते हैं तो दो चीज़ देखने को मिलती है धुरी के, employees involvement and continuous improvement. जो लोग इस संस्था में काम करते हैं उनका अपने काम के प्रति और संस्था के काम के प्रति पूर्णतया से एक इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, उनको लगना चाहिए उनका काम है और लगातार बेहतर से बेहतर प्रोडक्ट बनने चाहिए। इसके लिए कई चीज़ें और हम देखते हैं जो चार इसके बाहर के विंग में देखी जाती हैं। इसको मैंने पहले भी डिस्कस किया है पिछले अपने लेक्चर में, बेंच मार्किंग। बेंच मार्किंग यानी आपने एक मानक स्थित कर दिए हैं किसी चीज़ के कि जो सबसे बेहतर चीज़ है वो ये है और उससे जो ख़राब चीज़ है या जो उससे डिफरेंस में है उस कमी को हमें पूरा करना है। वो हम मानक से तुलना करते हैं जिसे बोलते हैं बेंच मार्किंग। फिर आता है प्रॉब्लम सॉल्विंग टूल्स। जो हमारी समस्याएँ आ रहे हैं उसके लिए कई टेक्निक्स होती हैं, फिश बोन डायग्राम और अन्य, हम उसके बारे में भी आपको कुछ नोट्स देंगे। बेसिकली ये एक इंजीनियरिंग कंसेप्ट है, अपन अपना पेपर जो है और उस क्वेश्चन के संबंध के लेंथ तक ही पढ़ा रहे हैं इस इशू पे। तो किस तरह से हम अपनी समस्याओं का समाधान करेंगे, कैसे टीम्स बनाएँगे, कैसे ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे, कैसे कंसेंसस बनाएँगे, कैसे उस पर काम करेंगे। प्रोडक्ट एंड सर्विस डिज़ाइन, कोई भी वस्तु है, कोई भी सेवा है, उसका डिज़ाइन कैसे करेंगे, कैसे हम देखेंगे कि हमारी सेवा या वस्तु और हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं उस रेंज में उनको टक्कर दे सकती है। प्रोसेस डिज़ाइन, ये प्रोसेस डिज़ाइन क्या होता है कि हम जो चीज़ बना रहे हैं, जो काम हम कर रहे हैं, वह किस तकनीक से हो रहा है। हमारी लेटेस्ट से फाइनल प्रोडक्ट अच्छा नहीं बन के आ रहा, तो उसके लिए ज़िम्मेदार कौन है। हम पूरे प्रोसेस को देखेंगे, जहाँ से हमने कच्चा माल लिया, जहाँ से हमने सामान को रखा, जिन मशीनों से हमने वो काम किया, जिस तकनीक से हमने काम किया, जिन व्यक्तियों के द्वारा हमने काम कराया, उस सब में कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है। अगर जो उत्पादकता में गुणवत्ता की कमी है तो हम पूरी चेन को पीछे जाकर चेक करेंगे। इसको बोलते हैं process design. Cost of quality, जो कीमत हमें क्वालिटी की देनी होती है वो इसके द्वारा समझ में आएगी। Prevention cost, appraisal cost, internal failure cost and external failure cost, इन सब पे आप एक निगाह डाल लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट कॉस्ट ऑफ क्वालिटी हैं। कॉस्ट ऑफ डिफेक्ट्स, यदि हमारी वस्तु की गुणवत्ता खराब हो जाती है तो हमें बहुत नुकसान होता है। आप इस ग्राफ में देखें, कॉस्ट ऑफ डिज़ाइन, इसमें प्रोडक्ट डिज़ाइन, प्रोडक्ट प्रोडक्शन और कस्टमर साइट दिखाया गया है और इसको देखें आप ये किस तरह से बढ़ता चला जाता है। फोर डायमेंशंस ऑफ क्वालिटी, जो चार आयाम हैं गुणवत्ता के, उनको हम डिस्कस करेंगे इसमें। सबसे पहले quality of design, determining which features to include in the final design. कोई भी वस्तु है, हमें बड़े स्तर पर उत्पादन करना है, उससे पहले हमें देखना है कि उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या-क्या फीचर्स होने चाहिए। Next, quality of conformance to design. हमने प्रोडक्शन प्रोसेस से चीज़ तो बना ली, पर हमें देखना है कि हमारा जो बेंचमार्क है, हमारा मानक जो है, हमने जो डिज़ाइन किया है, उसके अनुरूप वो चीज़ बनी है या नहीं, आकार में, प्रकार में, क्वालिटी में, क्वांटिटी में, तो हर चीज़ में हम ये देखते हैं। ईज़ ऑफ यूज़, उसको हम जब इस्तेमाल करते हैं तो कितनी आसानी होती है। इंस्ट्रक्शंस, ऑपरेशंस, मेंटेनेंस, सेफ्टी, यानी उसमें लिखे हुआ होना चाहिए उसे कैसे काम में लेंगे, हम हाथ से काम में लेते हैं वो कैसे काम करते हैं, उसकी देख रेख कैसे होगी, सुरक्षात्मक रूप में हमें क्या ध्यान रखना होगा। जैसे मान लीजिए कोई भी वस्तु है, वो बहुत महँगी हो सकती है, पर उसे चलाना बहुत साधारणतया आसान हो सकता है। बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जैसे एप्पल के हैं, उनमें बहुत कम बटन्स होते हैं और उनकी गुणवत्ता बहुत अच्छी होती है, पर वो उसके डिज़ाइन को सिंपल रखते हैं ताकि लोग उसको आसानी से यूज़ कर सकें। Post sale service, responsiveness, rapid repair, spare parts, permanent maintenance etcetera. इसका मतलब क्या है कि हमने कोई चीज़ बनाई, डिज़ाइन की, उसके बाद हमने उसका उत्पादन किया, उसको बेच दिया। अब यहाँ कहानी ख़त्म नहीं हुई कि बेच दिया और जयराम जी की हो गई, नहीं, हमारी ज़िम्मेदारी चीज़ के बेचने के बाद भी बहुत सारी देर तक बनी रहती है। बहुत सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर गारंटी और वारंटी आती है। जैसे आपने बैटरी खरीदी अपने स्कूटर के लिए, उस पर चौबीस महीने की गारंटी है, पंद्रह महीने की है, बीच में ख़राब होगी तो या तो रिपेयर करेंगे या नहीं देंगे। अगर जो आपने स्कूटर, मोटरसाइकिल या कोई और वाहन लिया है तो उसके स्पेयर पार्ट्स जो हैं वो आपको बाज़ार में आसानी से उपलब्ध रहने चाहिए कंपनी द्वारा, कम से कम पाँच सात साल तक। ऐसा नहीं कि एक छोटा सा पार्ट ख़राब हो गया और आप फंस गए कि भाई हम क्या करें, हम इस पार्ट का क्या करें, हमारा तो पूरा व्हीकल रुक गया।
और वो भी वाजिब कीमत पर मिलना चाहिए। घड़ियाँ हैं, उनके साथ भी ऐसा है। आपने एक महंगी वॉच खरीदी और उसका पार्ट नहीं मिला तो आप दुखी हैं। ऐसे में आपका बजट कम होगा तो आप लोकल वॉच खरीदेंगे, आपका बजट ज़्यादा होगा तो टाइटन जैसी कंपनी का लेंगे जिसका आपको पता है कि भाई शोरूम भी इसका है और इसका आफ्टर सेल सर्विस भी है। ऐसे ही मोबाइल्स के अंदर भी आफ्टर सेल सर्विस की ज़रूरत है। किसी को चार्जर चाहिए, किसी को केबल चाहिए उसका, कभी कोई और पार्ट, बैटरी ख़त्म हो जाती है। तो ये सब देखना होता है टी क्यू एम में कि ये चीज़ों की भी उपलब्धता सदा बनी रहनी चाहिए। अब हम देखते हैं P D S A cycle, जो इम्पॉर्टेंट हिस्सा होती है हमारी पूर्ण गुणवत्ता नियंत्रण की। पी डी एस ए का फुल फॉर्म होता है plan do study and act. Plan करना यानी मानसिक रूप पर हमें जो खाका बनाना है वह करना, डू करना, उस प्लान को इम्प्लीमेंट करना, स्टडी करना। ये फीडबैक जैसा सा हिस्सा है कि हम बाज़ार से डाटा कलेक्ट करें और पता लगाएं कि हमारे प्रोडक्ट में क्या कमी है, ग्राहकों की क्या आकांक्षाएं हैं हमारे प्रोडक्ट्स में, और हम वो उनकी आकांक्षाओं को पूर्ण करने के लिए अपने डिज़ाइन में चेंज करें। Act, communicate the results from trial, implement new processes. यानी हमने जो ट्रायल किया उसमें से जो कमी पाई गई या और हमारी आकांक्षाएं थीं उनको हम दूर करें और उसके बाद बताएं कि हमने ऐसा किया है, उसके बाद हम प्रोसेस को इम्प्लीमेंट करें। रीजंस ऑफ फेलियर, TQM सब कुछ नहीं है, टीक्यूएम भगवान नहीं है, इसके अंदर भी कई कमियां रह जाती हैं और उसके बाद भी कई और टेक्निक्स लगाई गई। टीक्यूएम हमने देखा क्यों फेल होता है, क्योंकि हर चीज़ के दोनों पहलू हैं, तो हमें दूसरा पहलू भी जानना ज़रूरी है। TQM fails because of lack of top management support. यदि उच्च श्रेणी का जो प्रबंधन है वो बातें तो करता है पर उनको इम्प्लीमेंट नहीं कराता तो ये फेल हो जाता है। Lack of middle management support, जो मध्य लेवल का मैनेजमेंट है, जो मैनेजर्स हैं वो सोचते हैं कि तो सिर्फ बातें, इन पर ज़्यादा ध्यान न दिया जाए, अपने पुराने ढर्रे पे काम किया जाए, तो भी ये फेल हो जाता है। Commitment in only one department, पूरा जो सिस्टम है किसी संस्था का उसको इस पे ध्यान देना होता है, तभी टीक्यूएम वर्क करेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई एक विभाग तो उस पर ध्यान दे रहा है और अन्य नहीं दे रहे, तो ये ऐसा ही हो जाएगा कि वाहन के चार टायर हैं, एक घूम रहा है और तीन रुके हुए हैं, जाम है, तो वाहन कैसे चलेगा। The workforce and the management do not agree on what needs to happen. जो कामगार है और जो प्रबंधन है उनमें असहमति है कि क्या किया जाए। अर्जेंट प्रॉब्लम्स इंटरवीन, कभी बार विशिष्ट समस्याएं आ जाती हैं, पूरा चक्का जाम हो जाता है काम का। जैसे अभी कोरोना के दौरान आपने देखा बहुत सारी इंडस्ट्रीज फैक्ट्री को बंद कर दिया गया।
लॉकडाउन के चलते, उसके बाद डिमांड में कमी आई, तो ऐसा अप्रत्याशित घटनाएँ जो होती हैं वो भी टीक्यूएम को रोक सकती हैं। नो परफॉर्मेंस मेजर्ड और टारगेट्स आर सेट. हमें कोई भी ऐसी टेक्निक अपनाने से पहले ये देखना होता है कि हम मापन कैसे करेंगे कि कितना काम हुआ, गुणवत्ता कैसे बढ़ी। तो उसकी अगर जो तकनीक नहीं होगी तो काम नहीं बनेगा। प्रोसेसेस आर नॉट एनालाइज्ड, जो पद्धतियाँ हैं उनका हमने विश्लेषण नहीं किया। सिस्टम्स आर वीक, जो प्लानिंग के सिस्टम्स हैं वो कमज़ोर हैं। And procedures are not written down. जबानी जमा खर्च से कुछ नहीं होगा, लिखित में हमें देखना होगा हम कैसे काम करें, कैसे सुधार लाएं, कैसे व्यवस्थाओं को नियंत्रित करें। तो this was something about TQM. इसके बारे में मोटी-मोटी पुस्तकें लिखी गई हैं, मेरे पास भी हैं। आप में से कोई लोग जो रेफरेंस के लिए अधिक इसमें जानना चाहते हो, मैं आपको आ, क्लिक करके वो भी भेज दूंगा। Thank you.